हेलो एवरीवन, तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं DSSSB 2024 के बारे में। अभी तक की जितनी भी वैकेंसी आई है इसके अंदर, इसके ऊपर हम बात करेंगे। PRT, TGT और PGT में हमें किस तरीके से पढ़ना है, एग्जाम पैटर्न क्या होगा, सिलेबस क्या होगा और लास्ट मेरिट कितनी गई है, इन डिटेल में हम बात करेंगे। मतलब आधा अधूरा ज्ञान नहीं रहेगा, ये मैं आपको कह दूं, मतलब एक कंप्लीट एनालिसिस रहेगा यहाँ पर, ठीक है। मझधार में तुम्हें मैं नहीं छोड़ूंगी। तो जैसे हमेशा हम कहते हैं कि आधा अधूरा ज्ञान जो है वो शैतान का मकान होता है, तो हम यहाँ पर कंप्लीट चर्चा करेंगे बच्चा जी, ठीक। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि आपको पता होना चाहिए कि DSSSB है क्या। DSSSB Delhi के द्वारा सरकारी टीचर के लिए यहाँ पर बच्चे अप्लाई करते हैं, यानी कि भावी शिक्षक अप्लाई करते हैं। इसकी फुल फॉर्म है Delhi subordinate service selection board, यानी कि यहाँ पर दिल्ली के द्वारा सर, सर्विस प्रदान की जाती है और सिलेक्शन किया जाता है। अब सबसे बड़ी बात, सबसे बड़ी बात है कि PRT, TGT और PGT के एग्जाम यहाँ पर कंडक्ट करे जाते हैं। एग्जाम पैटर्न आपको यहाँ पर पता होना चाहिए यदि आप PRT से किए हुए हैं। PRT में वो लोग आ सकते हैं, वो लोग शामिल हो सकते हैं जिन्होंने डिप्लोमा मतलब डीएलएड किया हो, या जिन्होंने बीटीसी किया हो, या फिर बीएड, बीएड कह रही हूं मैं, बीएड नर्सरी भी है ना, बीएड नर्सरी में भी लगभग लगभग सेम जो है वो सिलेबस आता है, मतलब एनटीटी वालों के लिए अगर हम बात करें सेम सिलेबस आता है। तो एग्जाम पैटर्न जो रहेगा वो बिल्कुल सेम रहेगा इन लोगों के लिए। बीएड वाले जो शामिल होंगे वो टीजीटी और पीजीटी के लिए शामिल होंगे, ध्यान रखिएगा। यदि आपने ग्रेजुएशन के बाद बीएड करी है तो टीजीटी का एग्जाम पैटर्न आपके सामने है। मास्टर्स के बाद या मास्टर्स से पहले आपने बीएड करी है तो आप पीजीटी में अप्लाई कर सकते हैं। एग्जाम पैटर्न की अगर हम बात करते हैं, पार्ट वन पार्ट टू यानी कि दो पेपर होते हैं। पार्ट वन एकदम जनरल पेपर होता है। जनरल पेपर का मतलब क्या है यहाँ पर? <clears throat> जनरल पेपर का मतलब है बच्चा जी, यहाँ पर तुमसे maths, reasoning, general awareness, Hindi और इंग्लिश पूछी जाएगी। 20-20 नंबर के यहाँ पर होंगे और 100 नंबर टोटल होंगे। सिलेबस क्या आता है वो भी मैं बताऊंगी यहाँ पर, लेकिन सबसे पहले हम यहाँ पर जानेंगे कि तीनों ही पेपर में जनरल पेपर होते हैं, चाहे PRT हो, टीजीटी हो, पीजीटी हो, तीनों में ही 100-100 नंबर के यहाँ पर बिल्कुल सेम, ऑलमोस्ट सेम ही होता है, ठीक है। थोड़ा सा डिटेल में आ जाएगा यहाँ पर, लेकिन ऑलमोस्ट सेम सिलेबस होता है यहाँ पर। तो ध्यान रखिएगा कि अगर आप तैयारी कर रहे हैं टीजीटी और पीजीटी दोनों की, तो आप यहाँ पर कॉमन तैयारी कर सकते हैं पार्ट वन की। फिर बात आती है पार्ट टू। पार्ट टू में पेडागोजी के यहाँ पर क्वेश्चन आते हैं, क्योंकि डिप्लोमा है तो यहाँ पर कोई विशेष सब्जेक्ट तो होगा नहीं, तो यहाँ पर पेडागोजी से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं। पांच सेक्शन में पिछली बार क्वेश्चन आए थे, 2021-22 का जो पेपर हुआ था पांच सेक्शन आए थे। पांच सेक्शन कैसे आए थे और कैसे क्वेश्चन आए थे वो भी मैं तुम्हें बताऊंगी। मैंने जैसे कहा कि डिटेल में ही हम यहाँ पर चर्चा करेंगे, तो उसी तरीके से हम यहाँ पर बात करेंगे। फिर अगर टीजीटी की बात करें तो टीजीटी का जो कुल पेपर होगा वो 200 नंबर का होगा, सब्जेक्ट कंसर्न से आपके 100 नंबर बनेंगे। फिर अगर हम पीजीटी की बात करें, तीन घंटे का ये पेपर होता है। कितना? तीन घंटे का पेपर होता है। ये दोनों के दोनों दो घंटे के पेपर होते हैं, ठीक है, बात समझ में आ गई। नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर होती है कितनी? यदि आपने एक क्वेश्चन गलत लगा दिया तो जीरो नहीं मिलेगा और कटेगा, मतलब और कटेगा यहाँ पर 0.25, यानी कि वन फोर्थ नंबर आपके कट जाएंगे, ठीक, पहली बात। फिर टाइम की अगर हम बात करें, दोनों पेपर्स को करने के लिए दो घंटे हैं, ठीक है। और अगर हम बात करें कि 40% आपके फर्स्ट पेपर में आने ही चाहिए, मिनिमम एलिजिबिलिटी ये है, तभी आप सेकंड आपका जो सेकंड पेपर है वो चेक हो पाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमने कॉमन पेपर की बात करी थी, कॉमन पेपर का एक एक यहाँ पर सिलेबस पता होना चाहिए। यदि हम कॉमन पेपर के तैयारी कर रहे हैं तो ये पूरा का पूरा सिलेबस है। आप देख सकते हैं जनरल अवेयरनेस में कुछ इस तरीके से क्वेश्चन, मतलब इस तरीके से टॉपिक्स है, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। Indian history, Indian economy, general polity, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पर इसको देख सकते हैं। कंट्रीज के बारे में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आर्ट एंड कल्चर के बारे में, बुक्स और ऑथर्स, बहुत बार क्वेश्चन आता है यहाँ से। तो जनरल स्टडीज में कुछ इस तरीके से क्वेश्चन आते हैं। फिर यहाँ पर जो क्वेश्चन आते हैं रीजनिंग से, रीजनिंग भी सभी सब्जेक्ट में एक तरीके की आती है। पीजीटी में थोड़ी सी डिफिकल्ट आ जाएगी, लेकिन हाँ एक तरीके का हमारा कैलकुलेशन रहता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये सारे के सारे क्या होंगे, टॉपिक होंगे, ठीक। यानी कि logical deduction, coding, decoding, visual memory, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। कौन सी किताब से पढ़ना है ये भी मैं बताऊंगी। मैं अभी बता देती हूँ, एस चंद एक किताब आती है, जनरल टॉपिक्स उसमें रहते हैं और बहुत बढ़िया किताब रहती है, अप्लाई हुआ फॉर्मूला है, तो आप यहाँ पर उसको यूज कर सकते हैं। तो ध्यान रखिएगा, एस चंद एस चंद की किताब आती है मैथ्स की और रीजनिंग की, आप उसको लगाएं, बड़े तरीके से सारी चीजें सुलझ जाएंगी, ठीक है। जनरल जनरल तुम्हारी लूसेंट की किताब आती है, उसको आप रेफर कर सकते हैं जनरल स्टडीज के लिए, वो भी बढ़िया है। हिंदी के लिए एक सफेद कलर की किताब आती है, सामान्य सॉरी सामान्य हिंदी की, तो ध्यान रखिएगा उसको यदि आप कवर करते हैं तो उसको भी मतलब उसका सिलेबस जो है इसमें कवर हो सकता है, ठीक है। फिर यहाँ पर बात आती है किसकी, मैथ्स की, तो मैथ्स की भी एस चंद की किताब आती है, ध्यान रखिएगा इसको आप उसमें से कवर कर सकते हैं, ठीक है। मेरा कोई लेना देना नहीं है, लेकिन हाँ वो बेस्ट मटेरियल देता है तो इसको मैंने आपको बता दिया। फिर यहाँ पर बात आती है किसकी, इंग्लिश की, तो जनरल इंग्लिश की किताब आती है तो आप उसको देख सकते हैं, मतलब कोई भी किताब को आप देख सकते हैं जिसमें सारे के सारे टॉपिक्स हो। प्रैक्टिस इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर हमारा फोकस क्या होगा, टॉपिक को अंडरस्टैंड किया फिर प्रैक्टिस सेट पे हम चले गए। फिर यहाँ पर इसी तरीके से हिंदी पर बात आती है तो आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। हिंदी में भी कुछ इसी तरीके से बचा जी जाएगा। यहाँ तक तो सामान्य है, यहाँ तक तो मुझे नहीं लगता कि कोई डाउट होगा तुम्हारा। अब यहाँ पर अब यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है किसकी, पीआरटी की। सबसे पहले हम बात करेंगे पीआरटी की। तो पीआरटी में जैसे मैंने आपसे कहा था कि पांच सेक्शन से यहाँ पर क्वेश्चन आए थे, कैसे कैसे क्वेश्चन आए थे वो भी मैं तुम्हें बता दूं।
दर्शन शास्त्र से कुछ ऐसे क्वेश्चन आते हैं जैसे आदर्शवाद क्या है। आदर्शवाद में तुमसे पूछ लिया जाएगा कि गांधी जी जैसे आदर्शवादी थे, जैसे रविन्द्रनाथ टैगोर आदर्शवादी थे, है ना, और बिंदु कौन थे, मतलब इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाएगा कि आदर्शवादियों का फोकस क्या था, आदर्शवादी किस तरीके से पाठ्यचर्या को देखते हैं, आदर्शवादी किस तरीके से कहते हैं कि बच्चों को पढ़ाओ, फिर यहाँ पर यथार्थवादी कैसे कहते हैं कि बच्चों को पढ़ाओ, इनका फोकस क्या होता है, पाठ्यक्रम को किस तरीके से ये डिलीवर करते हैं, इवैल्यूएशन के क्या क्या तरीके होंगे यदि हम यथार्थवादियों की अप्रोच से पढ़ाएंगे। आई बात समझ में? यथार्थवादियों में कौन कौन लोग आएगा, कौन कौन इंसान आएगा, फ्रोबेल हो गए, मारिया मोंटेसरी हो गई, ये किसके अंदर आएंगे, गिजुभाई बधेका जो है वो किसके अंदर आएंगे। तो पूरा का पूरा इर्द गिर्द जो है वो दर्शन शास्त्र से ही घूम रहा है, समझ रहे हो। तो वेस्टर्न फिलोसफर्स यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, फिर इंडियन फिलोसफर से क्वेश्चन पूछा जाता है। बहुत बार क्वेश्चन तुम्हारे 2018-2019 के पेपर में अंबेडकर, लॉर्ड बुद्ध, बुद्ध की किताबें पूछी गई थी। यहाँ पर पूछा गया था कि पितक क्या है, है ना, इसके बारे में पूछा गया था। सब, सावित्री बाई फुले, फुले के बारे में यहाँ से क्वेश्चन आए थे। तो ध्यान रखिएगा कुल मिला के किस तरीके से क्वेश्चन बन रहे हैं, यहाँ से पूरे क्वेश्चन बन रहे थे, ठीक। तो मैंने आपको बता दिया कि एजुकेशन फिलोसफी का जो सेक्शन है बहुत इंपॉर्टेंट है और ये हंड्रेड मार्क्स में कम से कम आ, कुछ प्रतिशत ले जाएगा। फिर यहाँ पर बात करते हैं किसके, सेक्शन सेकंड की। सेक्शन सेकंड की अगर हम बात करें, पूरा का पूरा लर्निंग का जो चैप्टर है तुम्हारा वो बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी कि अधिगम के चैप्टर को मत छोड़ना। अधिगम में सारी सब कुछ आ जाएगा, यानी कि यहाँ पर सभी थ्योरीज आ जाएंगी, सभी सिद्धांत आ जाएंगे, सभी विधियां आ जाएंगी। टाइप्स ऑफ लर्निंग क्या होता है, अधिगम के प्रकार क्या होते हैं, अधिगम के वक्र कौन से होते हैं, कॉनकेव कौन सा होता है, नतोदर कौन सा होता है, सभी प्रकार के वक्र के ऊपर यहाँ पर क्वेश्चन आ सकते हैं। फिर ट्रांसफर ऑफ लर्निंग यानी कि अधिगम का स्थानांतरीकरण क्या होता है, कि, किस तरीके से, जीरो ट्रांसफर का मतलब क्या है, नेगेटिव का मतलब क्या है, पॉजिटिव का मतलब क्या है, यहां से क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। और अधिगम शैलियों में से एक क्वेश्चन आया था कोल्ब के सिद्धांत से, कोल्ब, कोल्ब की लर्निंग थ्योरी आई थी। कभी वार्क मॉडल पूछ लें, कभी कोल्ब का सिद्धांत पूछ लें। तो इन सभी सिलेबस को हम बहुत डिटेल में करेंगे, डोंट वरी। आज मैं तुम्हें एक ब्रीफ में दिखा रही हूं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो सोशियोलॉजी से 2018 के क्वेश्चन पेपर में बहुत सारे प्रश्न आए थे 2018, जिसमें एमाइल डरकाइम क्या था, इन्होंने क्या दिया, एमाइल डरकाइम के अनुसार पाठ्यचर्या का निर्माण कैसा होना चाहिए, कार्ल मार्क्स ने पूंजीवाद दिया, क्या मतलब है इसका, डू और डोंट्स के बारे में यहाँ पर चर्चा होती है कार्ल मार्क्स के द्वारा, क्या मतलब है इसका। तो ऐसे क्वेश्चन आते हैं। ये किसका कथन है, मतलब किसने ये स्टेटमेंट दी है, कार्ल मार्क्स ने दी है, टेलकोट पार्सन ने दी है, या आ, आ, क्या कहते हैं सोशल चेंज से क्या मतलब है, सोशल मोबिलिटी से क्या मतलब है, स्ट्रेटिफिकेशन से क्या मतलब है, इन सभी को हिंदी और इंग्लिश हम दोनों में ही करेंगे। यहां से सवाल आए थे तो ध्यान रखिएगा, ये आपको पता होना चाहिए। एजुकेशन और समाजशास्त्र यानी कि शिक्षा और समाजशास्त्र में क्या, दोनों में क्या अंतर है, दोनों में क्या संबंध है, यहां से भी क्वेश्चन आए थे।
एजुकेशन फिलोसफी में क्या संबंध है, यहाँ से भी प्रश्न आए थे। तो ध्यान रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन आते हैं तो आपको पता होना चाहिए, इन सभी के सिद्धांतों के बारे में पता होना चाहिए, क्या क्या किसने कहा है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर बात आती है history of education. History of education में तो झड़ी लग गई थी। हिस्ट्री ऑफ एजुकेशन में क्वेश्चन आता है कि 1813 का आज्ञा पत्र क्या कहता है, 1813 में कौन सा विवाद हुआ था, आपको पता होना चाहिए 1833 में क्या हुआ था, आपको पता होना चाहिए कि वुड डिस्पैच एक्ट कब आता है, आपको पता होना चाहिए डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थ्योरी किसने दी, मैकॉले कब आता है, मैकॉले ने क्या कहा, <clears throat> मतलब हर्तोग समिति ने क्या कहा। तो ये सारी चीजें बच्चा जी आपको पता होनी चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि किसने क्या कहा, कौन सी रिपोर्ट में क्या था। फिर 1964 की पॉलिसी में क्या ऐसा कुछ खास कहा गया जिसे हम कोठारी कमीशन कहते हैं। फिर 1986 की राष्ट्रीय शिक्षा नीति में क्या कहा गया, मतलब इसमें क्या खास था। फिर अब की जो पॉलिसी है एनईपी 2020, इसमें क्या खास बात कही गई है। फिर एफएलएन टारगेट्स में क्या खास बात की गई है। फिर निष्ठा में क्या खास बात की गई है। आई बात समझ में कि ऐसे ऐसे प्रश्न आते हैं। फिर मूक हो गया, इसमें क्या खास बात की गई है। तो यहाँ से क्वेश्चन आते हैं ना, डरा नहीं रही हूँ, लेकिन ये सिलेबस है पूरा का पूरा, ये आपको पता होना चाहिए। इन डिटेल DSSSB की भी क्लासेस शुरू होने वाली है, लेकिन मैं उससे पहले आपको एक सिलेबस डिटेल में दिखाना चाहती थी, तो आपने देख ही लिया होगा। ये कुछ ऐसा सिलेबस है जो पीआरटी में बार बार तुम्हें देखने को मिला होगा, पीआरटी में ऐसे क्वेश्चन आए हैं। फिर अब मैं जो बात करने वाली हूँ ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अभी तक में से सबसे इंपॉर्टेंट मनोविज्ञान के ऐसे कुछ सेक्शंस मैंने उठाए हैं जहां से बहुत बार पिछले वर्षों में पेपर बने हैं। 2018 का पेपर हुआ था लास्ट बार, 2019 का, फिर 2021 और 22, तो तुम देख सकते हो। यहाँ पर मोटिवेशन थ्योरी से क्वेश्चन आते हैं, प्रत्याशा सिद्धांतों से क्वेश्चन आते हैं, हर्ज़बर्ग के सिद्धांत से, मास्लो के सिद्धांत से, कार्ल रोजर ने क्या कहा, बॉम्ब्रेड का सिद्धांत, मतलब ऐसे विकास के सिद्धांत आए हैं जो अभी तक नहीं आए थे, यकीन मानिए अभी तक नहीं आए थे। विकास के सिद्धांतों में कोलबर्ग, जीन पियाजे बहुत पीछे रह गए थे। हालांकि जीन पियाजे एक क्वेश्चन आ ही जाता था, लेकिन हाँ एरिक एरिक्सन या फिर कोलबर्ग, इनसे क्वेश्चन नहीं पूछे गए थे। क्वेश्चन पूछे गए थे तो विकास के सिद्धांतों में से क्वेश्चन पूछे गए थे तो बहुत डिटेल में, मतलब अगर बच्चा शैशवावस्था में है तो शैशवावस्था के बारे में कौन कौन से सिद्धांतकार ने क्या कहा है, ऐसे प्रश्न पूछे गए थे। तो ओसबर्न ओसबर्न की सिद्धांत क्या कहता है, शैशवावस्था में इसने टीका टिप्पणी करी है, तो ऐसे क्वेश्चन आपको पता होना चाहिए। गिजेल ने क्या कहा, गिजेल है ना, इसने क्या कहा, इसने कौन सी थ्योरी दी है। तो ये सिद्धांत बच्चा जी बहुत आए थे। तो डेवलपमेंटल थ्योरी से आधे से ज्यादा आपका पेपर था, तो मैं कहूंगी कि जरूरी नहीं कि अब वैसे ही आएगा, लेकिन हाँ इस पे ध्यान देना ही है। जो आया था तो उस पर तो ध्यान देना ही है, जो नहीं आया था उसको भी हम बहुत डिटेल में करेंगे। ठीक, जेंडर स्कीमा थ्योरी क्या कहती है, किसने क्या कहा है, ग्लास थ्योरी क्या कहती है, जेंडर की ही थ्योरी है। तो इन सभी के बारे में एक डिटेल में हमें यहाँ पर पढ़ना होगा। क्लियर है बात, कोई दिक्कत परेशानी? अब यहाँ पर जो मैं बात करने वाली हूँ वो बहुत ही इंपॉर्टेंट, अभी तक के 2021 और 22 में जो सवाल पूछे गए थे वो मैंने तुम्हें यहाँ पर लिख दिए हैं। जैसे मान लो न्यूट्रिशन से बहुत क्वेश्चन आए थे कि यदि बच्चा छह साल का है तो उसकी थाली में क्या होना चाहिए, ऐसे सवाल आए थे। यानी कि इन शॉर्ट घुमा फिरा के एक ही बात कहूंगी कि बच्चे के ऊपर ही बात हो रही है, ऐसा नहीं कि सिलेबस आउट जा रहा है, बच्चे के ऊपर ही फोकस हो रहा है। तो न्यूट्रिशन से क्वेश्चन आए थे। अब तुम जब ये पढ़ोगे तो तुम कहाँ से पढ़ोगे वो भी मैं बताऊंगी। तुमने हेल्थ एजुकेशन की किताबें पढ़ी होंगी, पढ़ी है हेल्थ एजुकेशन की किताबें पढ़ी हैं, सभी के पास होती है। तो हेल्थ एजुकेशन में बहुत डिटेल में क्वेश्चन लिया गया था, तो ध्यान रखिएगा। बेड वेटिंग मतलब सूसू कर देता है बेड पर ही, तो ऐसी समस्या को क्या कहोगे, एन्यूरेसिस। तो ऐसे क्वेश्चन आए थे। जेंडर के ऊपर काफी सारे क्वेश्चन देखने को मिले। फिर यहाँ पर pre and post development biological psychological psychology के ऊपर क्वेश्चन देखने को मिले। जैसे मान लो एड्रिनल ग्रंथ ग्रंथि जो है वो किससे कंट्रोल होती है, चार ऑप्शन आए थे, हिपोकैम्पस, ये चार ऑप्शन इस तरीके से। जैसे मान लो हिपोकैम्पस है किसके अंदर आता है, जैसे मान लो टेम्पोरल लोब के पास क्या होता है, जैसे मान लो ब्रोका वर्निका, ब्रोका वर्निका सुना होगा आपने, तो ब्रोका जो है वो इसकी वजह से क्या होता है, वर्निके की वजह से क्या होता है, मतलब ऐसे ऐसे क्वेश्चन डिटेल में आए थे, तो ये आपको पता होना चाहिए। फिर यहाँ पर प्यूबर्टी का मतलब क्या है, ये किस अवस्था में आती है, जैसे किशोरावस्था, ये अठारह सौ सत्तावन से बार बार एक क्वेश्चन आता ही आता था, तो ध्यान रखिएगा, पता होना चाहिए। होम एनवायरनमेंट कैसा होना चाहिए एक बच्चे का, इसके ऊपर क्वेश्चन आए थे। Types of play, solitary play क्या होते हैं, पैरेलल प्ले क्या होते हैं, इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूटेड प्ले क्या होते हैं, इस इस तरीके से आपको पता होना चाहिए। फिर भाषिक विकास में क्वेश्चन आता है कि यदि बच्चा आठ साल का है कितने शब्दों का भंडारण हो जाएगा, तो ये कैसे आपको तैयारी करनी है वो भी मैं बताऊंगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स, यानी कि विकलांग बच्चों से या स्पेशल बच्चों से क्वेश्चन आता है। क्वेश्चन ऐसे भी आता है कि अगर बच्चा 50 से 70 का आईक्यू है तो बताओ आप यहाँ पर कि कौन सा ऐसा आईक्यू लेवल है जिसको हम एजुकेट कर सकते हैं, यानी कि शिक्षित कर सकते हैं, तो वो है 50 से लेकर 70 तक। ये क्वेश्चन आया था, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा ऐसे ऐसे प्रश्न आते हैं। तो यहाँ पर और भी कुछ क्वेश्चन देखेंगे। इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग थ्योरी एक थ्योरी है जहां से क्वेश्चन आया था। फिर types of reflex action, Moro reflex action कौन सा होता है, बेबिंस्की कौन सा होता है, समझ रहे हो, या फिर तुम्हारा गैलेक्स रिफ्लेक्स एक्शन कौन सा होता है।
तो टाइप्स ऑफ रिफ्लेक्स एक्शन से यहाँ पर क्वेश्चन आते हैं और आपको ये पता होना चाहिए, ठीक है। प्रतिवर्ती क्रियाएं कौन सी होती है, वहां से क्वेश्चन आया है। टाइप्स ऑफ चिल्ड्रन से क्वेश्चन पता होना चाहिए कि नाना प्रकार के बच्चे होते हैं तो किस तरीके से ये बच्चा है, इसको हम कैसे ट्रीट करेंगे। सेल्फ कॉन्सेप्ट, ये मैंने मोटा मोटा लिख दिया है, बहुत डिटेल में एनालिसिस करके तुम्हारे सिलेबस सिलेबस कहूँ या क्वेश्चन पेपर कहूँ, अभी तक के जितने भी क्वेश्चन पेपर्स हुए हैं तो उनमें से कहाँ कहाँ से क्वेश्चन पूछे गए हैं वो मैंने तुम्हें बता दिए। राइट टू एजुकेशन एक्ट से बहुत डिटेल में क्वेश्चन आया था। ऐसे क्वेश्चन नहीं आते हैं कि कौन सी धारा में क्या कहा गया है ना, सीधा सीधा क्वेश्चन नहीं आता। ये क्वेश्चन आता है कि अच्छा बताओ फर्स्ट पीरियड हम पढ़ा रहे हैं तो कौन सा पीरियड होना चाहिए, भाषा का पीरियड होना चाहिए, मैथ्स का होना चाहिए, या फिर संस्कृत का, या फिर आ, क्या कहते हैं साइंस का होना चाहिए, ऐसे सवाल आते हैं। फिर यहाँ पर सर्व शिक्षा अभियान के अंदर क्या क्या बातें की गई, इसके ऊपर बात आती है कि इसका ईयर पूछा गया था बहुत सारे क्वेश्चन पेपर में कि कब लॉन्च हुआ, दो हज़ार में, दो हज़ार एक में, सबसे ज्यादा कंफ्यूजन इसमें रहती है। फिर टाइप्स ऑफ लर्निंग के ऊपर यहाँ पर क्वेश्चन आता है, रोल ऑफ टीचर के ऊपर क्वेश्चन आता है, बेसिक एजुकेशन के ऊपर यहाँ पर क्वेश्चन आता है। फिर यहाँ पर types of activities, debate, excursion, exhibition में इनमें क्या अंतर होता है। फिर यहाँ पर school management committee, school developmental committee और विलेज एजुकेशन कमीशन कमिटी, इसके ऊपर बहुत क्वेश्चन आए थे कि इनका रोल क्या है, तो इनको हम बहुत डिटेल में जानने वाले हैं, आप चिंता मत करिए। Types of computer, super computer, परम कंप्यूटर, इनके ऊपर क्वेश्चन। आदिवासी से क्वेश्चन आया था, आदिवासी से ये क्वेश्चन आया था कि मान लो कि अगर एक जाति का आ, मतलब एक जाति में जो टीचर बनता है वो कहाँ का बनता है, अर्बन एरिया से बनेगा, रूरल एरिया से बनेगा, वहीं से बनेगा, ऐसे प्रश्न। फिर समावेशी शिक्षा से क्वेश्चन आता है, भीमराव अंबेडकर से क्वेश्चन आए थे, समुदाय से क्वेश्चन आए थे, देख रहे हो यहाँ पर। तो ये पूरा का पूरा आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब यहाँ पर ये बात आती है तैयारी कैसे करें, सबसे इंपॉर्टेंट है जो मैं अब बात करने वाली हूँ, ये तो ये हो गया। अब यहाँ पर आप यदि सेल्फ स्टडी करना चाहते हैं तो आप खुद से कैसे तैयारी कर सकते हैं, आप तैयारी कर सकते हैं, हाँ तैयारी कर सकते हैं। कैसे तैयारी करेंगे सुन लीजिएगा, ठीक। यदि आप पीआरटी से है, यदि आप टीजीटी से है, ठीक, यदि आप पीजीटी से है, मैं आपको बहुत सरल रास्ता बता रही हूँ कि इससे इससे बेहतर कुछ नहीं हो सकता। अगर आप ऐसे कर रहे हैं, यदि आप खुद पढ़ने वाले बच्चे हैं तो उस उनके लिए भी एक राह है। कैसे? यदि आप पीआरटी के हैं तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर इग्नू के, मतलब यहाँ से आपको तरकीब मिलेगी, इग्नू से आपको क्या करना है, इग्नू का आपको यहाँ पर डीएलएड के नोट्स निकालने हैं। किसके बच्चा जी, आपको यहाँ पर डीएलएड के नोट्स निकालने हैं, आपको यहाँ पर एनआईओएस के नोट्स निकालने हैं। एनआईओएस से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए थे।
एनआई एनआईओएस की एक वेबसाइट है, आप जाके निकालिए वहां पर, आप एक एक चीज को पढ़िए और उनसे नोट्स बनाइए। डीएलएड के नोट्स आपको इग्नू के मिल जाएंगे, ठीक है, सिलेबस भी मिलेगा, नोट्स भी मिलेंगे डिटेल में। फिर यदि आप टीजीटी से हैं तो ध्यान रखिएगा आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर पार्ट टू के लिए, ये सभी पार्ट टू के लिए ही बता रही हूं मैं, पार्ट टू के लिए, क्योंकि पार्ट वन तो आपको मिल जाता है, फिर भी पार्ट टू में दिक्कत आती है। पार्ट वन बहुत मतलब फिर भी कर पाओगे, सबसे बड़ी दिक्कत पार्ट टू में आएगी। यदि आप टीजीटी से हैं तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर ग्रेजुएशन का मटेरियल पढ़ना है, सिर्फ और सिर्फ ग्रेजुएशन को बहुत डिटेल में पढ़ना है। ऐसा नहीं कि सस्ता सस्ती कॉपी नहीं चाहिए, हार्ड कॉपी चाहिए, ठीक है, मतलब हार्ड टाइम इसमें लगना चाहिए, इन्वेस्ट होना चाहिए, तब जाके निकल के आएगा। फिर अगर आप पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर ग्रेजुएशन का भी पता होना चाहिए, आपको यहाँ पर मास्टर्स का भी पता होना चाहिए। आपने मास्टर्स में जो भी तैयारी करी है, ग्रेजुएशन में जो भी तैयारी करी है, इसके लिए जो आप नोट्स निकालेंगे वो कहाँ से निकालेंगे, अगेन I would say आप इग्नू की वेबसाइट से निकालेंगे। कहाँ से निकालेंगे, इग्नू की। एक और होता है तमिल बोर्ड, तमिल बोर्ड की भी जो वेबसाइट्स हैं, मतलब तमिल बोर्ड की भी जो नोट्स है वो बहुत अच्छी खासी तुम्हें मिल जाएगी। तो यदि आपने इस तरीके से अप्रोच कर लिया चीजों को तो 110% मैं कह रही हूँ, ये मेरा पढ़ाए हुए बच्चों की मैं आपको कह रही हूँ, बहुत सारे बच्चे निकले भी थे पिछली बार, तो यहाँ पर काफी सारे बच्चे निकलेंगे यदि आपने इस तरीके से तैयारी कर ली। कट ऑफ के बारे में अगर हम बात करें तो कट ऑफ एक बार देखना जरूर बनता है। कट ऑफ देखिए कि आप अपने सब्जेक्ट में कट ऑफ देखिए कितने कट ऑफ आई थी, देख रहे हो यहाँ पर, यह है पीआरटी का लेवल। पीआरटी में जनरल कैटेगरी में 161 के करीब यहाँ पर मतलब दो पोस्ट कोड्स हुई थी, दो पेपर हुए थे, तो इतनी जो है कट ऑफ गई है। और अगर हम पीआरटी असिस्टेंट प्राइमरी की बात करें, पोस्ट कोड 4221, तो ध्यान रखिएगा 160 के लगभग लगभग है, यानी कि हाई कट ऑफ है, ये हाई कट ऑफ है, अच्छी खासी है, 200 नंबर में से है। 200 नंबर में से इतने अंक लाना मजाक की बात नहीं है, लेकिन हाँ लाया जा सकता है यदि आप अभी से तैयारी करें। इस वजह से DSSSB का हम यहाँ पर प्लान कर रहे हैं, जल्दी शुरू होगा, ताकि आपको यहाँ पर उन चीजों से अवगत करवाया जाए जो आपको नहीं पता है। तो इस वजह से बच्चा जी आ रही है। अब यहाँ पर अगर हम पीजी पीजीटी की बात करें, टीजीटी देखो एक बार, टीजीटी में संस्कृत में इतनी कट ऑफ गई है, अभी जो पिछले एग्जाम हुए हैं <clears throat> नेचुरल साइंस में इतनी गई है, देख सकते हो यहाँ पर, है ना, स्क्रीनशॉट ले लो, कुछ भी कर लो। तो आप अपने यहाँ पर एग्जाम्स में, मतलब आपके एग्जाम्स में किस तरीके से कट ऑफ गई थी, तो आप रिस्पेक्टिव कट ऑफ्स को यहाँ पर देख सकते हैं। मैं इसको बड़ा कर रही हूँ, ठीक, क्लियर है बात, यहाँ पर समझ में आ गई। तो ये देखना बहुत जरूरी है, ये देखना आपको बहुत जरूरी है। Sanskrit, natural science, Hindi, social science, इसमें क्या कट ऑफ गई है ये आपको पता होना चाहिए। क्लियर है, ये टीजीटी की बात हो रही है। अब बात करते हैं किसके बारे में, टीजीटी की सोशल साइंस। अभी आई है ना वैकेंसी, तो टीजीटी का सोशल साइंस में अगर आप देखें तो अच्छी खासी कट ऑफ गई है इसमें भी। जनरल कैटेगरी में अगर हम देखें 200 नंबर में से कितने, 200 नंबर में से 121 के करीबन गई है, ठीक। और इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन में आप देख सकते हैं और सभी सेक्शन में आप देख सकते हैं।
तो देखिए यहाँ पर अब बात करते हैं किसके बारे में, पीजीटी के बारे में। पीजीटी के ऊपर आ जाओ जल्दी से। पीजीटी कहाँ गया हमारा, ये रहा। तो पीजीटी म्यूजिक, पीजीटी उर्दू में क्या क्या कट ऑफ गई है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। थोड़ा सा डिटेल में देखते हैं, ये पूरा का पूरा पीजीटी का है। Physical education, PGT fine arts, PGT Urdu, music, chemistry, Hindi, commerce और बायोलॉजी। समझ रहे हो यहाँ पर बात। तो यहाँ पर हमने बात करी लास्ट मेरिट के बारे में, यहाँ पर बात करी एग्जाम पैटर्न कैसा होता है, सिलेबस कैसा होता है। अब बचो बचा कुचा बात करेंगे फॉर्म के बारे में। टीजीटी, पीजीटी और दूसरे जो अन्य जो पोस्ट है उसकी फॉर्म्स निकल चुकी है। अब बात आती है कि मैडम पीआरटी के फॉर्म्स कब निकलेंगे, है ना, पीआरटी के फॉर्म्स कब निकलेंगे। मैंने कहा ना कंप्लीट जानकारी यहाँ पर मिलेगी। तो पीआरटी के फॉर्म्स कब निकलेंगे, तो हमेशा से ही DSSSB का एक पैटर्न रहा है कि पहले वो नॉन टीचिंग का निकालता है फॉर्म, फिर पीजीटी का, फिर टीजीटी का, फिर पीआरटी की बारी आती है। तो ध्यान रखिएगा, आप तैयार रहे, आप पहले से ही तैयार रहे। एक तो वैसे ही टीचिंग की वैकेंसी बहुत कम आती है, बहुत कम अपॉर्चुनिटी आती है, और ले दे के अगर कोई अपॉर्चुनिटी आ भी जाती है फटाक से एग्जाम हो जाता है। तो यहाँ पर पहले से ही माइंड सेट कर लो कि मतलब पहले से आपको तैयार रहना है, ठीक है। तो इस बार देरी नहीं होनी चाहिए, विलंब नहीं होना चाहिए। और इसके अलावा कोई और आपका डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, मैं वहां पर चेक करूंगी। और इसी तरीके से आपके संज्ञान में चीजें चली जाएं, छोटी-छोटी वीडियोस में लेके आती रहूंगी। तो सभी को नमस्कार, राधे राधे।